उसके बाद आपको एड्रेस देना है अपना premier janvier 2020, इस साल का एक जनवरी का, एक जनवरी को आप किस एड्रेस पे रह रहे थे। Numéro et rue, numéro मतलब बिल्डिंग का नंबर, रू, रू लिखा है, आप एवेन्यू पे भी रह सकते हैं, बुलवार पे भी रह सकते हैं, कहीं भी रह सकते हैं। यहाँ पे आपने पूरा एड्रेस लिखना है। उसके बाद कॉम्प्लीमेंट d'adresse, यहाँ पे आपने लिखना है कि आप किसके घर में रह रहे हैं। अगर आप किसी के घर में hébergé हैं तो chez madame साथ में उसका नाम, या chez monsieur साथ में उसका नाम। अगर आप बताना चाह रहे हैं कि बिल्डिंग बी है, bâtiment B, bâtiment C, अगर कुछ भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन अपने एड्रेस के बारे में देना चाह रहे हैं तो आप यहाँ पे दे सकते हैं। कोड पोस्टल जैसे पेरिस का है soixante-quinze zéro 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 लिख सकते हैं और साथ में लिख सकते हैं पारी। या अगर आप डिटेल में लिखना है कोई पेरिस ग्यारह में बारह में रहता है सेवन फाइव ज़ीरो वन टू आएगा या seven five zero one one, तो उस हिसाब से, और साथ में आप कोम्यून लिखेंगे जो शहर का नाम है। Alors यहाँ पे दो ऑप्शन है, changement d'adresse, जिनका एड्रेस बदला है। Cette adresse n'est pas mon adresse au 1er janvier car j'ai déménagé en 2019। आप बता सकते हैं अगर आपका एड्रेस चेंज हुआ है कि ये मेरा एड्रेस नहीं है, premier janvier मैं किसी और जगह पे रह रहा था क्योंकि मैं 2019 हूँ, 2019 में déménagé हुआ हूँ, तो आपने ये ऑप्शन टिक करनी है। दूसरी ऑप्शन, मैं deux mille vingt, pardon, j'ai déménagé en 2020, मैं 2020 में हो सकता है premier janvier आपका ये एड्रेस हो और उसके बाद आपका एड्रेस चेंज हो गया हो, तो आपने यहाँ पे इस ऑप्शन पे क्लिक करनी है। अगर इसमें से कोई ऑप्शन नहीं है, जैसे कि इस केस में मैं आपको डिक्लेयर कर रही हूँ, तो आपने सीधा suivant पे क्लिक करना है। उसके बाद ये सारा पेज आएगा, डिटेल में नहीं जाऊँगी, मेन इन्फॉर्मेशन आप में से काफ़ी लोगों को नहीं पता होता और वो कुछ नहीं टिक करते। ऑडियो विजुअल, ऑडियो सुनना, विजुअल देखना, ऑडियो विजुअल पब्लिक मतलब टीवी, जो आपके घर में टीवी है। अगर, क्योंकि टीवी का भी आपको पता है अलग टैक्स पड़ता है, अगर आपके घर में टीवी नहीं है, ध्यान से, अगर आपके घर में टीवी नहीं है, ध्यान से सुनना, ये आपने यहाँ पे टिक करना है। अगर आपके घर में टीवी है तो यहाँ पे टिक नहीं करना। दोबारा से, अगर आपके घर में टीवी नहीं है तो आपने यहाँ पे टिक करके उनको बताना है कि मेरे घर में टीवी नहीं है। देखो, हो सकता है कि आप प्लूजियर लोग हैं, एक ही एड्रेस पे रह रहे हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि सबने बोलना है कि मेरे घर में टीवी है, क्योंकि एक टीवी है तो एक बंदा डिक्लेयर कर दे तो c'est très bien। ज़रूरी नहीं कि सबने डिक्लेयर करना है। D'accord? तो अगर आपके घर में टीवी नहीं है तो यहाँ पे टिक कर दें कि आपको फिर टैक्स आ जाएगा फ्री में। अगर आपका टीवी नहीं है तो क्या फ़ायदा टैक्स देने का।
इस सिचुएशन में मैं कंटिन्यू करूँगी। जिनका मैंने impôt डिक्लेयर कर रही हूँ वो célibataire हैं, तो यहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ है। अगर आपने कुछ एक्स्ट्रा mariage या कुछ और signaler करना है 2019 में जो हुआ है, कोई mariage, कोई पैक्स या कोई décès, तो आपने यहाँ पे क्लिक करना है और आपके पास नई ऑप्शन आ जाएगी। यहाँ पे मैं क्लिक नहीं कर रही क्योंकि यहाँ पे जो है ज़रूरत नहीं है, ये सिंपल केस है। उसके बाद जब आप यहाँ पे इस पेज पे आएंगे, यहाँ पे बताना है कि अगर आपके बच्चे हैं moins de 18 ans जिनकी अभी तक शादी नहीं शादी नहीं हुई, या अगर आपके बच्चे हैं जो हैंडीकैप हैं, जिनको हैंडीकैप है या कोई हेल्थ की प्रॉब्लम है, कोई भी उनकी उम्र है, तो यहाँ पे क्लिक करके बच्चे की इंफॉर्मेशन डिक्लेयर करनी है। अगर आपके पास बच्चे हैं, आते हैं en, en résidence alternée ou à charge partagée, हो सकता है कि आपका डिवोर्स हो चुका है तो आप भी बच्चा अपने पास रखते हैं या आपकी वाइफ या हस्बैंड के पास भी कुछ टाइम रहता है, हो सकता है। तो इन बच्चों को अगर आपने डिक्लेयर करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। या बच्चे हैं non mariés de moins de 18 ans, अठारह साल से उनकी उम्र कम है, बच्चे फुल टाइम आपके पास नहीं रहते, पार्ट टाइम रहते हैं, महीने में कुछ दिन या साल में कुछ दिन, तो यहाँ पे आप डिक्लेयर कर सकते हैं। Autre personne invalide à charge vivant sous votre toit. Autre personne कोई और बंदा, invalide, invalide होता है जो चल नहीं सकता, जो जिसको हैंडीकैप होता है, हैंडीकैप जिसको होता है, जो काफ़ी काम नहीं कर सकता, invalide, कोई बुज़ुर्ग हो गया, उसको हैंडीकैप तो नहीं है लेकिन उसकी उम्र ज़्यादा हो गई है, तो इसको भी, क्योंकि उसका खर्चा आप उठाते हैं, वो बंदा अपना खर्चा खुद नहीं उठा सकता, तो यहाँ पे आपने क्लिक करना है अगर आपके पास ऐसी सिचुएशन है। तो केस टू केस होगा। यहाँ पे मैंने आज की वीडियो में एक जनरल केस लिया है, तो आप अपने हिसाब से इसको चेंज कर सकते हैं। Enfant célibataire majeur sans enfant. Enfant célibataire majeur, अगर आपके बच्चे हैं célibataire हैं जिनके भी शादी नहीं हो और जो मेजर है, जो जिनकी उम्र अठारह साल से ज़्यादा है और जिनके बच्चे नहीं हैं, आप उनको वहाँ पे डिक्लेयर, यहाँ पे डिक्लेयर कर सकते हैं। हो सकता है कि आपके घर में बच्चे हैं जिनकी शादी हो चुकी है, वो मारी हैं, आपके साथ रहते हैं या पैक्से हैं, आपके साथ रहते हैं, तो उनको भी आप डिक्लेयर कर सकते हैं। या हो सकता है कि आपके बच्चे जिनकी शादी तो नहीं हुई, शादी नहीं हुई लेकिन उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं आगे, उनके आगे बच्चे हैं। ये तो ज़्यादातर हमारे केस में तो कम ही होता है, यहाँ पे ये कॉमन है france में, तो इसलिए ये ऑप्शन भी है, तो यहाँ पे आपने ऐड करना है। और अगर आपके petits enfants résidence alternée, petits enfants होते हैं बच्चों के बच्चे, तो उनको भी आप डिक्लेयर कर सकते हैं। अगर आपके बच्चों के बच्चे, आप दादा हैं, नाना हैं, दादी हैं, नानी है, कोई भी ऑप्शन है, अगर उनके बच्चे हैं, मतलब आपके बच्चों के बच्चे हैं, वो आपके साथ कभी-कभी रहते हैं, तो आप उसको भी यहाँ पे डिक्लेयर कर सकते हैं। Petits enfants en résidence alternée, तो यहाँ पे आपने क्लिक करना है, वही सेम ऑप्शन है, मैंने दो बार स्क्रीनशॉट ले लिया, यहाँ पे भी आ गया और यहाँ पे भी आ गया। ये सब करने के बाद आपने suivant पे क्लिक करना है।
Votre déclaration en ligne est pré-remplie avec les revenus qui ont été transmis par vos employeurs. Si des montants sont absents ou inexacts, complétez ou corrigez directement dans les cases concernées. अगर आप ये आगे आपकी impôt आएगी, आप सब नॉर्मली काम करते हैं तो ऑलरेडी जैसे मैंने आपको बताया है, आपकी कंपनी डिक्लेयर करती है, तो जब डिक्लेयर करती है तो सारी इन्फॉर्मेशन impôt वाले के impôt वालों के पास आ जाती है। तो आगे ऑप्शन आएगी ऑलरेडी डिक्लेयर हुआ हुआ है, अगर आपने डिक्लेयर काम किया है तो आपने चेक करना है, उसको कोशिश करना है, अगर कुछ डिक्लेयर नहीं हुआ तो आप ऐड कर सकते हैं और वे, वो मैं आपको आज बताऊंगी। आपने ओके पे क्लिक करना है, फिर ये पेज आ जाएगा, Sélectionnez les rubriques que vous souhaitez faire apparaître। ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो वो आपसे पूछते हैं कि आपके कहाँ कहाँ से रेवेन्यू आते हैं, कहाँ कहाँ से पैसे आते हैं। यहाँ पे आप क्लिक करके अगर कोई एक्स्ट्रा ऑप्शन आप ढूंढ रहे हैं impôt के बारे में जो आपने डिक्लेयर करनी है, जो आने वाली लिस्ट में नहीं है, तो आप यहाँ पे टाइप करके वो ढूंढ सकते हैं। Traitement salaire, pension, retraite, gain d'actionnariat salarié। मैं ये सब डिटेल में नहीं जा रही क्योंकि ये सब किसी ने पूछा नहीं है मुझसे, तो मैं मेन इन्फॉर्मेशन दूंगी। यहाँ पे traitement और salaire, मैं जिसके लिए डिक्लेयर कर रही हूँ उन्होंने अपनी सैलरी डिक्लेयर करनी है साल की। ऑप्शंस ढेर सारी होंगी। यहाँ पे उन्होंने गलती से क्लिक कर दिया था पिछले साल, तो मैंने ये चेंज कर दिया है। फॉर्मा papier पे डिक्लेयर किया था तो मैंने ये चेंज कर दिया, यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं है। Investissement locatif, तो ये ये अलग-अलग तरह के ऑप्शन आती हैं, ये सारी ऑप्शन है आपके पास। मेरे लिए जो मेन इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने आपको बताया है, वो है traitement या salaire। मेरे लिए salaire important है, तो मैंने पहली ऑप्शन जो मैंने आपको दिखाई थी, मैंने उसके ऊपर क्लिक कर दिया है यहाँ पे। तो क्लिक करके मैंने suivant पे क्लिक किया है। ये नया पेज आ गया, यहाँ पे लिखा हुआ है votre déclaration des revenus est pré-remplie, वही जो मैंने आपको बताया था ऑलरेडी पहले से ही हमने इन्फॉर्मेशन भर के रखी हुई है जो हमें मिली थी आपके patron से। अगर आपको लगता है कि सारी इन्फॉर्मेशन कंप्लीट नहीं है तो आप चेंज कर सकते हैं। ओके, मैं ओके के ऊपर क्लिक करूँगी। फिर उसके बाद यहाँ पे मेरा नाम लिखा आएगा, सॉरी जिनका मैंने impôt declare कर रही हूँ उनका नाम लिखा आएगा और ये सारी ऑप्शंस होंगी। मेरे लिए ज़रूरी है salaire। तो ये अगर आप ध्यान से देखें ये सारी लिस्ट है, तो यहाँ पे एक पेंसिल बनी हुई है, इस पेंसिल के ऊपर मैं क्लिक करूँगी।